हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मंजू नीटिंग चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही सुन्दर डिजाइन में स्कुर्ट का डिजाइन लेकिया हूँ जिसे बनाना बिल्कुल आसान है बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे से मैं पूरा आपको बताती जाओंगे कैसे कैसे इसे बनाना और यह देखिए मैंने दो कलर क्यों लिए है आप अपनी मन पसंद के कलर ले ले जो भी आपको पसंदो कलर दो कलर अगर एक कलर में बनाना तो वो भी लगा सकते हैं यह आपकी इच्छा पे-डी बेंड करता है कि आपने कितने क्लर में बनानी है कि मैंने दो कलर में बनाई है कि यह देखिे कि यह मैंने इसका अपर का बनाया यह देखीस एक पाड मैंने बना बनाया यह दिखिया मैं पूरा बताती जाओंगी यह कैसे बनाना यह दिस्ट्रेच बल जैसा बनता है और यह हंपने यहां पर मैंने कैसे बनाया यह सारा आपको साथ साथ में बताती जाओंगी आगे मैंने दो कलर एड़ किए अगर आपने और कलर एड़ करने हैं तो वह भी कर सकते हैं वह आप अपने हिसाफ से देख ले अगर एक कलर में बनाना तो एक कलर में भी अच्छा लगेगा सबसे पहले हमने यह वाला पाट बनाना है यहां पर हम इलास्टिक डालने के लिए बनाया है इसे कैसे बनाया है सबसे पहले यह बनाएंगे उसके बाद में आगे का बताती जाओंगी साथ साथ में यह देखिए फ्रंट साइट से यह मैंने ऐसे नज़र आ रहा है और बैक सा णाट से यह इसाना सफर और कि गा-उमना मेरे साथ-साथ ही बनाते जाना आप पूरा आपको डिटेल में बनांगी कैसे कैसे इसे बनाया सबसे पहले हमें ये वाला पार्ट एसको बनाने के लिए मैंने ये दिक economy हरे vibration है इससे बतांगी अपको कि ये कैसे बनाना आप वी दो यह दिखी नीडल पर दूनों नीडल पर फंदे डालना ताकि थोड़ा लूस फंदे डले ताल है तो फिर फंदे डोलो फंदे डालेंगे तो फिर बनाने में अच्छा रहेगा और टायट नीग लगेगा उपर का बेल्ट टाइट नहीं लगेगा थोड़ा लूज लूज ही चाहिए तो इसके लिए मैंने दोनों को जॉइंट करके दोनों पर इकठे फंदे डाले हैं अब एक नेडल यहां से निकाल लेंगे यहां से हमें एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा ऐसे बनाते जाना है एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा ऐसे बनाएंगे एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा ऐसे बनाना पहले यह मैंने इसलिए बनाया कि ताकि बनाते हुए यह स्ट्रेचिबल जासा बने यह दिखिए यह स्ट्रेचिबल जासा बने ऐसे इसलिए मैंने एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ऐसा बनाया है दोनों साइड पर ऐसे बनाना सीधी रो में भी उल्टी रो में हमें ऐसे ही बनाना है इस साइड पे भी जो उल्टा नज़रा रहा है उसे उल्टा बनाएंगे जो सीधा नज़रा रहा है उसे सीधा बनाएंगे कर दोनों रो में ऐसे ही बनाते जाना एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा यह दिखिए यह दो रो मैंने बनाके कंप्लीट कर लिए यह दिखिए यहां पर मैंने बनाने के लिए एंगा 36-32 इंगर मैं रो कंप्लीक करने के बाद फिर यहां पर इसे यह दिखिए ज्वाइंट क्या हुआ है तो हम डेमो के लिए यहां पर कुछ और बना लेते हैं उसके बाद इसको मैं बताऊंगे कि कैसे जॉइंट करना है कुछ और रो बना लेते हैं 8-10 देखें फ्रेंड्स मैंने इतनी रो बनाके कंप्लीट किये अब क्या करेंगे यहां से हमने जो फंदे डाले थे यह देखिए यह सिंगल धागे से डालने है आपने फंदे और दोनों यह देखिए दोनों यहां पर ऐसे जॉइंट करना है जॉइंट करके दोनों पर इकठे डालने है और सिंगल धागे से डालने है अब क्या करेंगे यहां से हर फंदे को हम खोलते जाएंगे यह देखिए एक एक यहां से एक-एक फंदे को ऐसे खोलते जाएंगे, एक-एक फंदे को खोलते जाएंगे और इस लाइपे लेते जाएंगे, यह दिखिए, इस लाइपे लेते जाएंगे, फिर से नेक्स्ट वाले फंदे को खोल लेंगे, इस फंदे को खोल लेंगे, इस लाइपे ले लेंगे एक-एक फंदे को ऐसे खोलते जाएंगे निचे इसका बल यहां से हमने फंदे डाले थे इसी दिये मैं बोल रही हूं कि सिंगल धागे में फंदे डालना को खोलने में फिर परिशानी नहीं आएगी यह लेखे सिंगल को ऐसी खोलते जाएंगे और zwei फंदे को इसे में निडल में डालते छाएंगे और डिश्न क्याओं पूरे प्सक्केशबूर ले अमें क Rs these निकालने में कोई भी परिशानी नहीं आएगी असानी से निकलते जाएंगे और इस निडल पर डालते जाना यहां से एक एक पकड़ते जाना इस निडल पर डालते जाना यह पहले पूरे फंदे ऐसे ही डाल लेते हैं देखे फ्रेंट्स पूरे मैंने नीचे से वह देड़ दिया यहां भी पैने 25 फंदे डाले हुए हैं इधर भी 25 फंदे आगे अब हमें इस साइट से बनाना है यह देखे धागा इस साइट के है है तो इस साइट से बनाना है तो इस नेडल पर दूसरी साइट पर आएंगे यह देखे इस साइट पर आगे अब क्या करेंगे दोनों को ऐसे जॉइंट करेंगे और यह देखे एक फंदा इधर से लेंगे एक फंदा इधर से लेंगे दोनों को एक साथ बनाएंगे दोनों को ऐसे निकाल देंगे फिर आगे हुआ हमारे सीधा फंदा अरह तो हमें सीधा बनाना है講 आप tempra बनाया को आगे एक फंदा उल्टा आता जाएगा यह देखिए इक फंदा उल्टा अरहने है तो इसे ऊल्टा बनाएंगे ठागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा आ रहा है, तो इसे सीधा बनाएंगे यो फंदाप उल्टा आ रहा है, उसे उल्टा बनाएंगी सीधा, उल्टा, जैसे हमने नीचे बनाये, वैसे ही करते जाना एक सीधा यह देखें एक सीधा ठाग आपनी तरफ आगे उल्टा एक सीधा एक सीधा एक सीधा एक उल्टा ऐसे ही बनाते जाएंगे एक सीधा एक उल्टा एक सीधा पूरी लाइन में ऐसे ही हमें जॉइंट करते हुए जाना है और एक सीधा एक उल्टा बनाते हुए जाना है देखें फ्रेंट्स दोनों को जॉइंट करते हुए एक सीधा एक उल्टा यह सीधा नजर आ रहा है यहाँ पर सीधे के साथ सीधा धाग अपने तरफ करके एक फंदा इदर से लिया जो उल्टा नजर आ रहा है वो उल्टा बना दिया फिर से धाग उदर जो सीधा नजर आ रहा है एक इदर से लेंगे एक इदर से लेंगे दुनों को जोइंट करते हुए सीधा दोनों को जॉइंट करते हुए उल्टा ऐसे ही बनाना फ्रेंड्स एक इधर से लेना एक इधर से लेना जो सीधा नजर आएगा उसे सीधा बनाते जाना जो उल्टा नजर आएगा उसे उल्टा बनाते जाना ये लास्ट खंदा, ये सीधा, ये देखिए, ये हमने दोनों तरफ से जॉइंट करते हुए, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, ये देखिए, यहाँ पर उल्टा है, उसे उल्टा बनाया, यहाँ पर सीधा, उसे सीधा बनाया, अब क्या करेंगे, एक रो हम उ यहां तक उल्टा बना लेते हैं, फूरी रो उल्टा उल्टा बनाते हैं, यहां पर हमारा इलास्टिक डालने के लिए होल बन जाएगा, यहां पर बीच में आप इसमें रबर डाल सकते हैं, यहां पर बीच में से यहां से यहां तक यह देखिए, यहां पर आप इलास्टिक डालके, आगे मैं बताऊंगे यहां पर जॉइंट कैसे करना है, अब क्या करेंगे, यहां पर हमें, यहां पर यह तो मैंने डेमो के लिए 25 फंदे डाले थे, यहां पर मैंने 74 फंदे डाले है यहां पर 74 फंद्डे डालें और यहां पर मैंने 38 रो बनाके कम्पलीट की है और उसको फिर डबल करके जॉइंट की है फिर एक रो मैंने उल्टा उल्टा बनाई है आगे हम सीधी रो में यहां पर हम 4 फंदे और बढाएंगे एक यहां पे, एक यहां पे, एक यहां पे, हमें एक साइड पे ही चार फंदे नहीं बढ़ाने हैं यह चार फंदे इदर बढ़ा लिए, यहां इदर बढ़ा लिए, हमें ऐसे नहीं बढ़ाने हैं एक इधर बढ़ाएंगे, एक इधर बढ़ाएंगे, एक इधर, एक इधर, चार फंदे और बढ़ाएंगे, चार फंदे बढ़ाने के बाद ये दिखिए, चार फंदे यहाँ पे बढ़ाके हमें 20 रो यहाँ पे complete करने है, एक रो सीधी बनाते हुए, एक रो उल्टी बनाते ह नो, दस यह दिखी यहाँ पर अगर 2 रोव कमपुलीट करेंगे तो हमारे पास एक चेन बनेगी तो पहले यहाँ पर हमें चार फंदे बढ़ाने है इस रोमे और 20 रोव बनाज के कमपुलीट करने हैं एक रो सीध्य एक कूल सीधल एके इसे करते हुए 20 दूरी 20 रो सीधे कर लेती हैं कि तूरी 20 कव्याला को ही आगाकाน 가자 सकत कर लिए यहां पर पहाला फंदा हम सीधा बना लेंगे चार फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन कि चार धापीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे सीधा बनाने के बाद धाग हम पीछे ही रखेंगे फिर से हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे तो उपर जो धाग आएगा वो जाली बन जाएगी चार फंदे उल्टे एक फंदा सीधा धागा पीछे रखेंगे फिर से चार फंदे उल्टे जो यहाँ पे उपर आता जाएगा वल वो जाली बनती जाएगी चार फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फिर से चार फंदे उल्टे ऐसे ही करते हो पूरी रोह हमें कम्प्लीट करने हैं देखे फ्रेंड्स इस साइड पे हमने चार फंदे उल्टे रखे थे यहां पे हमारे पास चार फंदे उल्टे रखने के बाद एक फंदा सीधा बनाया यहां पे हम जाली बनाएंगे एक फंदा उल्टाएगा एक फंदा एस्टिट सीधा बनाएंगे उल्टी रो में पहला फंदा स्किप्ट करेंगे एक फंदा सीधा ये देखे जाली वाले फंदे हम उल्टे बनाएंगे उल्टी रो में और जो फंदे हमने चार उल्टे बनाए थे वो हम सीधे बनाएंगे उल्टी रो में पूरा ऐसा ही चलेगा जो जाली वाले फंदे बनते जाएंगे वो हम उल्टे बनाते जाएंगे और जो उल्टे बनाएं चार फंदे वो उल्टी रो में हमेशा उल्टे सीधे ही बनेंगे ये देखे चार फंदे सीधे चार फंदे सीधे जाली वाले ये दोनो फंदे उल्टे, पूरी रो ऐसे ही complete करेंगे, ये देखिए सीधी रो में आप क्या करेंगे, पहला फंदा पहले skip कर लेंगे, ये चार फंदे उल्टे ही चलेंगे, उल्टी रो में हमें सीधे बनाने हैं, और सीधी साइट से हमें उल्टे बनाने हैं, अब एक फंदा सीधा ब एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे और यह वाला फंदा भी सीधा यह पूरी रो हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है चार फंदे उल्टे बनाते जाना है एक फंदा सीधा जाली बनाई एक फंदा सीधा फिर से चार फंदे उल्टे ये हमें पूरी रो में ऐसे ही बनते जाना है उल्टी रो में पहला फंदर स्किप करेंगे अब यह दिखिए जाली वाले फंदे हमें उल्टे बनाने अब तीन फंदे उल्टे आएंगे और चार फंदे सीधे आएंगे चार फंदे सीधे यहाँ पे तीन फंदे उल्टे चार फंदे सीधे यह जाली वाले यह तीनों फंदे उल्टे पूरी रो हमें ऐसे ही बनाते हुए कंपलीट करनी है देखे फ्रेंड्स आगे हमें यहाँ पर यह देखे वाइर वाली यह वली सर्कुलर नीडल को यूज़ करना है क्योंकि फंदे हमारे जाली बनाते हुए फंदे बढ़ते जा रहे हैं चार फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, सीधे फंदे के साथ जाली, अब यहाँ पे दो फंदे सीधी आएंगे, यहाँ पे फंदे सीधे बढ़ते जाएंगे, और सीधे फंदे के साथ जाली आती जाएगी, यह वले उल्टे फंदे चार ही उक कि зовут यह एकम धा सीधह जाली बनाई है दो फंदे सीधे पिर ऐसे चार फंदे सीधह ए teor पूरी पूरी रोओ करन सभिवेसं कस दो किनाई रही करने कdoes्याई चार फंदे लोध करसे ईसे इसे ही एक समुझा धे rainfall एक सी डा तीन चार फंदे हमें उल्टे बनाने है और चार फंदे ही हमें सीधे बनाने है चार फंदे सीधे यहाँ पे चार फंदे उल्टे यहाँ पे यह वाले फंदे उल्टे बढ़ते जाएंगे क्योंकि हम यहाँ पे जाली डाल रहे हैं तो उल्टे फंदे भी बढ़ते जाएंगे और सीधे फंदे चार ही चलेंगे यह देखिए पुरी रोग कंप्लेट करेंगे देखें फ्रेंट्स यहाँ पे मैंने चार फंदे हमारे हमेशा उल्टे ही चलेंगे सीधी साइट से और उल्टी साइट से यह सीधे चलेंगे और यहां पे जो फंदे बढ़ रहे वो Michaels से हमेशा उलटे बनेंगे तो यहाँ पे हमने एक दो तीन तीन जाली क्या बना लेगं से कटे वहमें नैं जाली या बनानी यहां पर बतारी हो आपको यह देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो नो जालियां बनानी है नो जालियां बनाने तक हमारे फंदे ऐसे ही बढ़ते जाएंगे और यह वले फंदे वैसे ही चलेंगे उल्टे ही चलेंगे नो जालियां बनाने के बाद हमें यहां पर फंदे बढ़ाने बंद करने हैं और फिर सीधा सीधा बनाना है यह वले फंदे सीधे चलते जाएंगे और यह वले फंदे तो उल्टे ही चलेंगे यह देखिए आगे जालियां बंद कर दी फिर यह सीधे सीधे ही चलेंगे एसे ही बनाते उए हमें यहाँ पे यहाँ से आप दखेंगे यहाँ से यहाँ पे उपर वाली जो 20 रो बनाई थी यहाँ पे 10 चेन आये थे और आगे हमें यहाँ से लेके यहाँ तक यहां तक यहां पे हमने दूसरा कलर एड़ किया है यहां से लेके यहां तक हमने 46 रो बनाई है 46 46 रो बनाने के बाद हमारे पास यहां पे 23 चेन आएंगी यहां से यहां से लेके यहां तक 23 चेन आएंगी तो पहले उसे बनाना है उसके बाद फिर ये देखिए चार रो मैंने यलो कलर की बनाई है चार रो मैंने ग्रे कलर की बनाई है चार रो बनाने के बाद हमारे पास यहाँ पर दो चेन आएगी ये देखिए साफ नज़र आ रही है दो दो चेन आएगी दो रो बनाएंगे तो एक चेन आएगी हमने चार रो बनाई है तो दो चेन आएगी ऐसे करते हुए मैंने तीन बार बनाया यह देखिए तीन बार इस कलर को लगाया आपने अगर एक ही कलर में बनाना है तो वो भी कर सकते हैं अगर और कलर एड़ करने हैं तो वो भी कर सकते ह यहां पर मैंने दो कलर लगाया आप और भी कलर एड़ कर ले आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है तो यहां से मैंने अगर आपने एक ही कलर में बनाना है तो यह देखिए यहां से चेन यहां तक मैंने 23 चेन बनाए है 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36 चेन आए हैं मेरे ऐसे आप पूरा यहां तक बना ले 36 चेन आए हैं अगर आपने लेंथ और यादा करनी है तो और भी बना सकते हैं मैंने इतनी बनाई है 36 यह देखिए मेरे 36 चेन आए हैं आप इतनी बना ले तो पहले यहां तक पूरा कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आगे बनाएंगे देखिए फ्रेंड्स यहां तक पूरा मैंने दोनों साइट से यह देखिए दोनों साइट से एक जैसे बनाके कंप्लीट कर लिए यह देखिए यहां से लेके पहले हमने यहां पे 10 रो यह दिखिए 10 चेन आये थे हमारे 20 रो यहां पे बना के कंप्लीट की थी उसके बाद यहां से लेके यहां तक यहां तक हमने यहां तक कंप्लीट करने में हमने 46 रो कंप्लीट की हमारे पास 23 यह देखे 23 चेन बने यह साइड वाले 23 चेन बने आगे हमने 4 row यहाँ पर complete की, दो chain आए 4 row यहाँ पर complete की, 4-4 करते हुए तीन बार हमने yellow color और दो बार यहाँ पर grey color बीच में add किया तीसरी बार यहाँ पर grey color लगाया यहाँ पर हमने यह देखें, 3 chain आए, 6 row last में हमने 6 row complete की, यहाँ पर लास्ट वाली six row है यहां पर four row four row four row ऐसे four four बनाई है यहां पर color में यहां पर six row complete किए six row यहां पर यहां से लेके यहां तक हमने 59 row complete किए यहां तक और लास्ट में हम इसे अगर आपने इससे ज्यादा length रखनी है तो friends आप और row बना सकते हैं मैंने यहां तक रखिया 59 row complete किए 36 chain आये हैं हमारे side में 36 chain आये हैं अब यहां पर हम इसे close करेंगे close करते समय यह दिखिए जो उल्टे फंदे हैं उन्हें यह दिखिए ऐसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं कि यहां पर अब हम सारे फंदे close करते जाएंगे यहां पर जो six यह वले फंदे आएंगे सीधे फंदे दस फंदे सीधे आएंगे धागा पीछे करेंगे यहां पर सीधे बनाते हुए close करेंगे दस फंदे जो सीधे हैं वो सीधे बनाते हुए close करेंगे जो उल्टे हैं उन्हें उल्टा बनाते हुए close करेंगे ये दस फंदे हमें सीधा बनाते हुए क्लोज करते जाना और उल्टे फंदे फ्रेंड्स उल्टे बनाते हुए क्लोज करेंगे ये देखिए दस फंदे हमने सीधे बनाते हुए क्लोज किये फिर से धागा आगे उल्टे चार फंदे उल्टे हैं ये देखिए चार फंदे उल्टे हैं तो धागा अपनी तरफ कर लेंगे तो ये उल्टे बनाते हुए ऐसे क्लोज करेंगे ये देखिए अच्छे आगे 10 फंदे सीधी हैं तो अब दगापीछे कर लेंगे तो फिर से हमें सीधा बनाते हुए क्लोज करने है ऐसा ही करते हुए हम यह सारे फंदे पहले क्लोज कर लेते हैं कि देखिए फ्रेंड्स लास्ट थाक मैंने यहां पर सारे फंदे क्लोज कर लिए यहां से इसको कट कर लेंगे कि अच्छे तरह केंचे देंगे अब इसकी सिलाई करेंगे कि देखिए तरह कि देखिए देखिए यहां लिए टॉँट देखिए 3 दिए만 देखे फ्रेंट्स यह दोनों साइड इधर से भी सीधी इधर से भी सीधी यहां से हमें पहले यह देखे यहां से अंदर वादी साइड सिलनी है दोनों साइड से यहां से एक चेन इधर से पकड़ेंगे एक चेन इधर से पकड़ेंगे दूनों साइट से एक एक चेन पकड़ते जाएंगे और सिलते जाएंगे इस साइड का हमने सिल लिया अब आगे वी ऐसा ही करेंगे यह वली साइड और यह वली साइड उसी इसाफ से सिलेंगे कि अंदर हमारे यहां पर जॉइंट ना बने जोड ना बने हमें यहां पर लास्टिक डालनी है के लिए तो इसे ऐसे घुमाएंगे कुछा तैसे गुमाएंगे एक इधर से यह देखे अब इधर से पकड़ेंगे एक चेन और एक चेन यहां से लेगे एक चेन इधर से लेंगे यह दिखे बीच ऐसे दोनों साइट से गैप बना रहेगा यहां पर हमें इलास्टिक डालनी है ऐसे सिलते जाएंगे एक सिदर से चेन पकड़ते जाएंगे ऐसे दूसरी साइट पर भी ऐसे ही सिलना हमें मगर पहले हमें बीच में इलास्टिक डालनी है उसके बाद सिलना है यह दिखे ऐसे सिलता जाएगा चेन के साथ चेन मिलते हुए जाएंगे तो यह बिल्कुल यह दिखे बराबर सिलता जाएगा यह दिखे बिल्कुल अच्छी तरह से सिल गया दोनों साइट से यह देखे दोनों साइट से अब यहां से लेके हमें यहां तक सिलना है यहां तक सिलना है पहले यहां तक सिलन लेते हैं यलो लाइन तक एक चेन इदर से पकड़ेंगे, एक चेन इदर से पकड़ेंगे, ऐसे ब्राबरी में सिलता जाएगा एक चेन इदर से एक चेन इदर से 23 चेन, यलो लाइन तक 23 चेन है, दोनों साइड पर एक साथ एक एक करके सिलेंगे, तो ये बिल्कुल आराम से ऐसे सिलता जाएगा ऐसे ही पहले यहां तक सिल लेते हैं, यलो लाइन तक यहां तक सिल लेते हैं तो पर दोनों साइड से देखेंगे फ्रेंटS ग्रे के साथ ग्रे यहां तक मैंने कर लिए, अब येलो यहां से लेके यहां पर ऐसे हम ऐसे निकाल देंगे यहां से ऐसे निकाल देंगे ताकि हमें यहां पर ग्रे कलर नजर आए फिर इसे ऐसे खेंच देंगे यह देखिए यहलो करलर में ग्रे कलर नजर नहीं आएगा ऐसा बनाने से ग्रे के साथ ग्रे एड़ करेंगे और यहलो के साथ यहलो यह देखिए यहलो के साथ यहलो यह देखिए यहलो के साथ ग्रे आ रहा है यहलो के साथ यहलो आ रहा है ऐसे ही हमें दोनों कलर एड़ करने है ऐसे सिलते जाना हमें तो यह देखिए ग्रे के साथ ग्रे आ रहा हैं तो यह देखिए घ्रे के साथ ग्रे आ ग्यांगे यहलो के साथ यहां पे ग्रेय कलर के साथ टक से लिकते evidence शिर लिए ये दिखी I can't apenas like аुली अब टर्ण करके ये वाला ध्वभा केसे पिछे डेंगे और इसके साथ आसए ata rupees कर देंगे नहीं है और पेझ फिस तरफ से इसे Brittany कर देंग कि कि यहां से कट कर देंगे आप दूसरी तरफ भी हमें ऐसे ही सिलना दूसरी साइट पे भी हमें ऐसे ही सिलना जैसे हमने इस साइट पे सिलना यह दिखिए यहां पे भी जैसे हमने यहां पे फोर फंदे आ आ रहे हैं यहां पे हमारे सीधे और यहां हमें पेहें से पता realised हमने इस से जौइंट कró tau साफ कि मैंने दिजाइन आपको बताया कि यहां पर देखिए यहां पर हमने ज्वांट किया और यहां पर फोर फंडे हमारे उल्टे आ रहे हैं यहां पर दस भंडे हमारे सीधे और तो आपने एसे इसे ही बनाना आप दूसरी साई पसे भी हमें। ऐसे ही सिलके कंप्लीट करने हैं। तो देखें प्रेंट्सूरी हमारी क्ली यह देखें ग्येल ao ऐस घृ यह देखें। पूरे बनाके complete कर लिया फ्रेंड्स मैंने पूरी कोशिश किया आपको अच्छी तरह से बताने की कि आपको बनाने में कोई भी परेशानी नहीं हो अगर आपको मेरे सिखाने का तरिका अच्छा लगता है फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें बेल आइकन फ्रेंड्स ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे Thank you for your time, आगे मिलेंगे ने वीडियो के साथ